नमस्ते दोस्तों मेरी यूटूब वीडियो चैनल कॉम्डाट गोस्ट में आपका स्वागत है आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यह सिखाना चाहता हूँ कि जो हमारी लोकल डिस्क होती है जिसमें हम हमारे सारे सॉप्पेर सारे फोटो वीडियो स्टोर करते हैं उसकी पार्टिशन कैसे की जाए मतलब कि उसके अंदर भाग कैसे पाड़े जाए तो जैसे कि आप देख सकते हैं के मेरे कॉंपूडर में विंडोस सी मिन्स लोकल डिस्क सी है जिसकी कैपेसिटी है 930 जिवी जिसमें से 651 जिवी है फ्री अब मुझे इस डिस्क के अंदर दो पार्टिशन करने हैं वो भी 200 200 जिवी तो वो मैं कैसे करता हूँ वो आप देखिए पहले यहां पर क्लिक कीजिए उस क्लिक करने के बाद एक बॉक्स खुलेगा विंडो खुलेगी और उसमें आप देख सकते हैं कि इसमें हमारी जो हाट डिस्क के विंडोस सी है तो उसे हमें पार्टिशन करके दो न्यू ड्राइव बनानी है तो हम ऐसे करेंगे कि इसके उपर राइक्लिक करके श्रिंक वाल पार्टिशन कैसे किया जाए टोटल साइस बिफोर श्रिंक एमबी जो है यह 952606 और हमें क्या करना है इसमें 200 जीबी हमें नवी डिस्क बनानी है तो हम क्याकुलेशन इस तरीके से करेंगे जैसे कि मुझे न्यू ड्राइव बनानी है 200 जीबी कि तो 200 इन्टु 1 0 2 4 यह जो इसका क्याकुलेशन है मिन्स कि अगर वन जीबी इस इग्वल टू 1 0 2 4 एम बी तो हमें 200 जीबी चाहिए तो हमें इस तरीके से क्याकुलेशन करके इसकी जो भी एमाउंट आई है वह हमें यहा लिखनी है जैसे कि मुझे चाहिए 200 का 200 जीबी तो मुझे इसकी तो 204800 के करने के बाद जो इसमें पार्टिशन होगा उसके बाद जो सी ड्राइव की जो जो लोकल डिस्क है उसमें से पार्टिशन करने के बाद इतनी MB इतनी MB उसमें से कड़ जाएगी 204800 सुर्श श्रिंक बटन के पा क्लिक करना है और ज़ेट कीजिए यह आप देख सकते हैं न्यू लोकल डिस्क हमारी बन चुकी है 200GB जो अभी अनलोटेड है हमें इसे फॉर्मेट करके हमें इसे लोकल डिस्क में कनवर्ट करना है तो इसके उपर राइट क्लिक करने के बाद यू सिंपल वाल्यू यह तो क्लिक करना है फिर नेक्स्ट फिर यह देखना है maximum disk in MB is 204900 minimum space जो 8% है वो system खा जाएगा तो इसे कोई हमें मतलब नहीं है इसके बाद हम click करेंगे next अब यह देखेंगे assign the following drive letter E मतलब की 8, B, C, D, E, F, Z, H, I जो alphabets है उसमें से हमारे जो C नमबर की drive है उसमें से C option चला गया तो इसमें C option नहीं दिखाएगा तो हम select करेंगे A and click कीचे next पे फिर यह पुछा है do not format this volume and second option is format this volume with the following setting हमें कुछ भी select नहीं करके next पे जाना है अगर आप चाहे तो यहाँ पे hard drive का नाम लिख सकते जैसे कि मैंने लिखा है local disk फिर उसके बाद sorry sorry गलत लिख दिया local disk so इसके बाद next बटन लगाईए complete the new simple volume wizard इसका मतलब है कि यह finish करने के बाद हमारी new hard drive क्रेट हो जाएगी यह देख सकते हमारी new local disk जो अभी हमने configuration में किया था वो अभी create हो चुकी है तो वो मैं आपको बता देता हूँ यह देख सकते हैं पहले मेरी windows c एक single drive थी उसके बाद new मैंने जो hard drive बनाई है आपके सामने वो आगे local disk के है इसमें से हमें 200 GB की requirement थी और वो बन चुकी है तो हम इसके अंदर 200 GB जितना data store कर सकते है अब आप देख सकते थे पहले मेरी hard disk की जो space थी वो थी 930 GB अब उसमें 200 GB कम होके वो new में बन गई है new में बन चुकी है तो अभी हमें और new partition करना है जिसका हम नाम रखेंगे local disk b तो वो में आपको फिर से बता देता हूँ फिर से हमें window c में क्लिक करना है shrink volume में क्लिक करना है करने के बाद हमने जो पहले calculation कर किया था वह calculation रिपिट करना है अब जैसे कि suppose कि अभी 200 GB के आपको hard disk नहीं चीए उससे ज्यादा चीए तो आप for example 350 GB लेके इंटू करके 350 GB करके इंटू करके 1024 कर सकते 50 GB इंटू 1024 जैसे कि देख सकते हैं इसका यह amount आ है 358400 तो यह simply आप यहां पे लिख दीजिए 358400 उसके बाद shrink पे button दबाएए अब आप देख सकते है 350 GB की अलग से hard drive बन चुकी है जो भी unallotted है हमें इससे नाम देना है इसके बाद रहे क्लिक करके new simple volume पे क्लिक किजिए फिर next button दबाएए उसके बाद वापिस फिर next button दबाएए उसके बाद कुछ भी option चेंज रही करना अगर आप यहां पे चाहे तो नाम चेंज कर सकते हैं जैसे कि अब मैं आपर नाम लेखूंगा मेरी चैनल का c o m p d r o i d com droid फिर वापिस next दबाना है उसके बाद finish दबाना है उसके आप बाद आप देख सकते हैं कि हमारी com droid जिसका हमने drive assign की ID वो new बन चुकी है यह देखिए जो हमने new बनाई है hard disk ऐसे हम hard disk के partitions कर सकते हैं अगर मेरी कोई वीडियो में गलती हो तो please comment में लिखिएगा कर सकता है झाल झाल